इसकी जो सीट है वो ब्रेजा की सीट से भी ज़्यादा कंफर्ट है, क्योंकि मैंने खुद लिया है ब्रेजा। फ्रंट की बात कर ले तो मोबाइल चार्जिंग के लिए आपको 12 वोल्ट का एक अडप्टर भी मिल जाता है और उसके बगल में आपको एक यूएसबी सी पोर्ट भी मिल जाती है। 378 लीटर का बूट स्पेस जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ा है। कि गाड़ी की जो mileage है वो 23 किलोमीटर पर लीटर की कंपनी क्लेम करती है। अगर आप इसे ढंग से चलाओगे तो आप आसानी से इसमें। अब हम लोग बात कर ले इसकी कीमत की, तो इसका जो एक शोरूम प्राइस है वो है। गाइस, तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल अभी गैरेज में, और आज मैं आ गया हूँ ranchi के सबसे बड़े शोरूम प्रेमसंस मोटर में। यहाँ मैं आपको दिखाने वाला हूँ Maruti Suzuki Swift Dzire VXI model के सारे फीचर्स, क्या कॉस्टिंग पड़ती है, कितनी की mileage देती है, क्या क्या फीचर्स आपको मिल जाते हैं, वैल्यू फॉर मनी होने वाली है या नहीं होने वाली है, वो सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी मेरे चैनल में न्यू है, चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो जरूर लाइक कीजिए। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं गाड़ी की लुक की। तो गाड़ी का स्ट्रक्चर वही है जो कि पुराने swift dzire में आता था, बस कंपनी वाले उसमें थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन कर रही है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके फ्रंट लुक की। तो फ्रंट में आपको मिलने वाला है फॉग लैम्प जो कि क्रोम फिनिश के साथ आने वाली है, और ऊपर आपको मिल जाता है प्रोजेक्टर हेडलैम्प जिसकी विजिबिलिटी नाइट में काफ़ी अच्छी है, और इंडिकेटर उसी हेडलैम्प के नीचे में मिल जाता है जो कि पहले आती थी। सो, अब हम लोग चलते हैं गाड़ी के अंदर, और अंदर जाकर सबसे पहले हम लोग इसके सीट के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि सीट जो है आपके ड्राइविंग को कंफर्ट बनाती है। तो इसमें जो फॉर्म यूज़ किया गया है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का फॉर्म यूज़ किया गया है, जिससे सीट की जो कंफर्ट है वो काफ़ी अच्छी हो गई है और आप सीट को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम लोग बात कर ले इसके पीछे वाले सीट की, तो पीछे आपको मिल जाता है दो हेडरेस्ट और फ्रंट में आपको कुछ ग्लास वगैरह रखने के लिए भी मिल जाता है। और कंफर्ट सीट की बात कर ले तो मेरे हिसाब से इसकी जो सीट है वो ब्रेजा की सीट से भी ज़्यादा कंफर्ट है, क्योंकि मैंने खुद लिया है ब्रेजा। जब मैं रिव्यू करने गया तो मुझे ये फील हुआ कि ये जो सीट है ना वो ब्रेजा की सीट से ज़्यादा कंफर्ट है। सो, अब हम लोग बात कर लेते हैं गाड़ी के चाबी के बारे में। तो इसमें आपको वही पुरानी वाली ही चाबी मिलती है जिसमें दो बटन होते हैं, जिससे आप अपनी गाड़ी को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। सो, अब हम लोग स्टेयरिंग की बात कर ले तो स्टेयरिंग में आपको suzuki का लोगो मिल जाता है और लोगो के बगल में ही आपको वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए एक बटन मिल जाता है, और इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए फ़ोन कॉल्स लगाने के लिए भी आपको बटन अलग से दे दिए गए हैं। इसके बाद हम लोग गाड़ी की चाबी ऑन कर लेते हैं और ऑन करने के बाद गाड़ी की मीटर का जो लुक है कुछ इस टाइप का है। इसमें आपको fuel meter, indicator, fuel tank वगैरह, बैटरी की कितनी हेल्थ है वो सारा कुछ आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इसके बाद हम लोग बात कर ले इसके म्यूजिक सिस्टम की, तो इसमें आपको टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलने वाला है और चारों दरवाजे में आपको चार स्पीकर मिलने वाले हैं। इसमें आप एफएम रेडियो और अपने मोबाइल के थ्रू इसमें आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी दी गई है, जिससे आप अपने मोबाइल के थ्रू भी इसे बजा सकते हो। इसके बाद हम लोग बात कर ले इसके एसी इवेंट की, जो कि डिस्प्ले के जस्ट नीचे दिया गया है, जिसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक हीटर का, दूसरा एसी का। और फ्रंट की बात कर ले तो मोबाइल चार्जिंग के लिए आपको 12 वोल्ट का एक अडप्टर भी मिल जाता है और उसके बगल में आपको एक यूएसबी सी पोर्ट भी मिल जाती है, जिससे आप अपने मोबाइल को आसानी से चार्ज कर सकते हो। तो suzuki वालों ने ये अच्छा काम किया है कि आजकल जो यूएसबी पोर्ट आ रहे हैं वो कंपनी वालों ने गाड़ी में भी दे दिया है। उसके बाद हम लोग बात कर ले इसके बैक की, तो बैक में भी आपको मोबाइल चार्जिंग के लिए कुछ ऐसे इवेंट मिल जाते हैं और पीछे में भी इसमें एसी के इवेंट दे दिए गए हैं।
अब बात कर ले इसके इंटीरियर में लाइट की, तो यहाँ आपको दो लाइट मिलने वाले हैं। फ्रंट में एक लाइट मिलने वाला है जो कि येलो कलर का होने वाला है और दूसरा लाइट जो पीछे की ओर भी मिलने वाला है ये भी येलो कलर की होने वाली है। अब बात कर ले हम लोग इसके विंडो की, तो चारों दरवाजों में आपको पावर विंडो मिलने वाला है और ड्राइवर सीट के पास चारों विंडो के कंट्रोल मिलने वाले हैं। बात कर ले इसके टायर की, तो इस गाड़ी में आपको मिलने वाला है 14 इंच का टायर जो कि इस गाड़ी के हिसाब से काफ़ी अच्छी है। गाड़ी के जो टायर का नंबर है वो है one sixty five slash eighteen slash fourteen. बाकी रियर साइड की हम लोग बात कर ले तो रियर साइड आपको मिलने वाला है क्रोम फिनिश की बीट, उसके बाद आपको नीचे एक सेंसर भी मिल जाता है जिससे गाड़ी की पार्किंग वगैरह में आपको दिक्कत ना होगी। फ्रंट में आपको suzuki का लोगो भी मिल जाता है। तो ये रहा इसका बैक लुक। सो अब हम लोग बात कर ले इसके बूट स्पेस के बारे में, तो यहाँ आपको मिलने वाला है 378 लीटर का बूट स्पेस जो कि अपने आप में काफ़ी बड़ा है। इसलिए बहुत से लोग इस गाड़ी को कमर्शियल व्हीकल के रूप में यूज़ करते हैं क्योंकि इसका बूट स्पेस भी काफ़ी अच्छा है। सो, अब हम लोग बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में कि गाड़ी की इंजन कितना पावर प्रोड्यूस करती है, कितना का mileage निकाल कर देती है और सबसे बड़ी बात कि गाड़ी की कीमत क्या है। तो यहाँ आपको मिल जाता है 1200 सीसी का इंजन जो कि चार सिलेंडर के साथ आती है। यहाँ आपको 113 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करती है और सबसे बड़ी खासियत की गाड़ी की जो mileage है वो 23 किलोमीटर पर लीटर की कंपनी क्लेम करती है। अगर आप इसे ढंग से चलाओगे तो आप आसानी से इसमें 20 से 21 का mileage जरूर निकाल लोगे। अब हम लोग बात कर ले इसकी कीमत की, तो इसका जो ex showroom price है वो है छः लाख चौरानवे हज़ार रुपये और ऑन रोड आते आते ये अलग अलग शहरों में अलग अलग वेरी करती है क्योंकि सभी शहरों का टैक्स अलग होता है। तो अप्रॉक्स मैं अपनी ranchi का बता दे रहा हूँ वो है सात लाख छियानवे हज़ार रुपये। तो आठ लाख से कम में ये गाड़ी आपको मिल जाती है और mileage के हिसाब से भी देखा जाए तो गाड़ी काफ़ी अच्छा mileage निकाल कर देती है। सो गाइस, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो वो कमेंट करें, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।